तौप बेस्ट कैमरा स्मार्टफून अडर 8000 तो अगर आपका बड़ीड 8000-8000 के बज़ेर रेंज में आप एक कैमरा स्मार्टफून लेना जाते हो यह वीडियो आपके लिए तुब बात करते हैं सीधा नम्बो 5 की बात करूं नम्बो 5 पर मैंने रखा है सैंसेंग गलेक्सी M02 को सबसे पहले इस प्राइज में मुझे बहुत ऐसे बंदे मैसी करते हैं जिनको सैंसंग का ही स्मार्टफून चाहिए होता है अगर आप भी उनमें से आते हो तो आपके लिए पॉफटी लोग सकता है सैंसेंग गलेक्सी M02 ठीक है अगर मैं स्मार्टफून की बात करूँ तो सबसे पहले इसकी बिल्ड क्वाल्टी बहुत अगर आपके हाथ से फून गिर भी जाता तो यह खराब नहीं होने वाला तूटने नहीं वाला आप तो द्यम्याज की बैटरी मिल जाते है कैमरे की बात करो आपको डूगल कैमरा देखने को मिल जागा सेलफिी की बातों को फाइव मैशा के साथ सेल्फिय मिल जागए स्टोरेज की बात करूँ यह दो विड्र में देखने को मिलता है ठ्री चिपी रर्म प्लस आपको 32 भी storage देखनी को मिल जाती है, price की बात को 7200 के budget range में Samsung Galaxy M02 देखनी को मिल जाएगा, तो यार main specification मैंने आपको बता दिया Samsung Galaxy M02 के, तो यार अगर आपने smartphone के और जाना है, आप जा सकते हो, आगे बात कर लेता है, number 4 की, number 4 की बात करूँ, number 4 पर यार मैंने रखाया Redmi 9A को, तो यार अगर आप Redmi लवर हो, आपके लिए ये smartphone perfect हो सकता है, अगर आपका budget 8000 है, ज्यादा समय खराब नहीं करते हैं, बात कर लेता है, main specification की थोड़ा से deeply बता देता हूँ, आपको पता चल जाएगा कि आपको smartphone में क्या देखनी को मिलेगा, तो डिस्प्ले की बात करूँ, आपको 6.53 इंचेटी प्लस डिस्प्ले देखनी को मिल जाता है, प्रसाइसर की बात करूँ, आपको 2GB RAM मिल जाती है, प्लस 32GB storage प्लस आप expandable भी कर सकते हो, बैटरी की बात करूँ, आपको 5000 mAh की बैटरी मिल जाती है, प्लस 10W का fast charger, camera की बातों को 3GB RAM के साथ camera देखनी को मिल जाता है, selfie की बातों को 5GB RAM के साथ selfie देखनी को मिल जाता है, प्राइस की बात करूँ, इसका प्राइस आपको 7000 कसे लेकर, 8000 के budget range में, Redmi 9A देखनी को मिल जाएगा, तो यहार, main specification में आपको बता दिया, Redmi 9A के, अगर आप इस smartphone के और जाना जाता हो, आप इस smartphone के और भी जा सकते हो, इसके color वगरा भी प्यारी देखनी को मिलते हैं, तो अगर आप Redmi 9A आपके लिए, यह smartphone perfect deal हो सकता है, अब यहां के बात का लेते है, number 3 की, number 3 की बात को, number 3 पर मैंने रखा realme C11 को, सबसे पहले, मैं आपको यह चीज़ बता दे जाते हो, अगर आपको color, design वगरा matter करते हैं, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा सही चीज़ होने वाली है, realme C11, because इसके color होगे, इसका design होगे, सच में बहुत ही ज़्यादा तगड़ा, अगर आपको design and color matter करते हैं, आपके लिए perfect deal होने वाला है, realme C11, तो बात कर लेते है इसके specification के, इसके specification भी आपको बहुत ही ज़्यादा तगले देखने को मिल जाते है, अगर आप hardcore gaming भी करना चाहते हो, आप easily normally कर सकते हो, भी ज्यादे समय कराब नहीं करते हैं, बात कर लेते हैं, main specification की, तो display की बात करूँ, आपको 6.5H IPS LCD देखने को मिल जाती है, जो कि 60 refresh rate के प्राब्लम इशू नहीं आने वाला, बैंटरी की बात हो, आपको 5000 damage की बैंटरी मिल जाती है, प्लस आपको 10W का fast charger देखने को मिल जाता है, camera की बात करूँ, आपको dual camera मिल जाता है, 30MP plus 2MP के साथ, selfie की बात करूँ, आपको 5MP selfie देखने को मिल जाता है, storage की बात करूँ, ये द 2GB storage के साथ, 3GB storage के साथ है, RAM के साथ, sorry, प्लस आपको 32GB storage देखने को मिल जाते है, प्राइस की बात करूँ, आपको 7500 के budget से लेकर 8200 के price range तक भी पहुन सकता है, realme C11, तो आप देख लेना, अगर आपके budget में set बैढ़ता है, आप जा सकते हो, realme C11 के, तो यहार main specification में आपको तगडे देखने को मिल जाता है, अगर आपको 60 refresh के साथ, इसके display देखने को मिल जाती है, उसके साथ, आपको media deck Helio G35 देखने को मिल जाता है, जो की gaming processor अगर आप hardcore gaming वगयरा भी करना जाते हो, आप easily normally कर सकते हो, इसका camera वगयरा भी आपको सही मिल जाता है, तो आप देख ले इसका भी design look वगयरा आपको आप पर देखने को मिल जाता है, specification के according पूरा loaded processor की बात करो, इसमें आपको media deck Helio G35 देखने को मिल जाता है, जो की 12 nanometer technology के साथ, अगर आप hardcore gaming करना जाते हो, आप easily normally इसमें भी कर सकते हो, आपको कोई भी problem issue नहीं आने वाला, storage की बात को 3 GB RAM मिल जा camera की बात करूं, आपको triple camera मिल जाता है, 30 megapixel प्लस 2 megapixel प्लस 2 megapixel, selfie की बात को 5 megapixel की selfie मिल जाते है, प्राइस की बात को इसका budget है, आपको 7500 के budget से लेकर आपको ये 8200 के budget range में Poco C3 देखने को मिल जाएगा, तो main specification में आपको बता दिया, Poco C3 कि अगर आप इसमार्टफोन के और number 1 की बात करें, number 1 पर यार मैंने रखा, Infinix Smart 4 Plus को, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि ये number 1 पर है, तो बहुत ही ज़्यादा तगड़ा है, या ऐसे है, या वैसे ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला, जो मैंने आपको पहले phone बता है, वो भी अपनी जगा बहुत ही ज़्यादा स सकते हो, अभी बात करते है, Infinix Smart 4 Plus के में स्पैस्जिकेशन की, तो या डिस्प्ले की बात करूँ हूँ, इसमें आपको 6.82 एच्टी प्लस दिस्प्ले देखने को मिल जाते है, प्रोसेसर की बात करूँ हूँ, इसमें आपको मीडियाटक हीलो 825 देखने को मिल जाता है, जो से लेकि 8000 के budget range में Infinix Smart 4 Plus देखने को मिल जाएगा, तो यार मेन स्पैसिकेशन में आपको बता दिये, Infinix Smart 4 Plus के, तो यार मैं आपको इतनी चीज बता दिना चाहते हो, अगर आपका budget 6000 है, 7000 है, या 8000 है, इस price range में, आपको camera तगरा नहीं देखने को मिलने वाला है, एंड जो Super processor है, वो भी आपको, जो है, वो average देखने को मिलेगा, उसके बाद, आपको Super AMLO display बिल्कुर भी नहीं देखने को मिलेगा, ठीक है, आपको IPS LCD वगारा देखने को मिल जाते है, इस price range में, N12 nanometer technology का आपको processor देखने को मिल जाएगा, N6000 MS की battery देखने को मिल जाते है, इस price range में मैंने आपको बदा दिया कि आपको क्या मिलेगा, क्या नहीं देखने को मिलेगा, तो आप देख लेना, अगर मेरा budget हो था भी मैं जाता, Poco C3 के और जान फिर अगर मेरा budget हो था 7-8000 बज़ट, तो मैं जाता, Realme C11 के और, विकर ये दोनों smartphone trusted brand है, top brand में से आते हैं, लोगों अगर मेरी वास सही नहीं आती होगी, तो इसको गिनूर करतना मेरी सेध नहीं ठीक है, तो इसलिए मैं ऐसे बहुत रहा हूँ ठीक है, तो भी मेलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ये वीडियो के साब या, थेंक्यू झाले पाले पाले क्टब ये वीडियो में